अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग? इंशाल्लाह जी सब लोग ठीक ठाक है, फिट फाट है और फर्स्ट क्लास है। तो आप लोगों के बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस आ रहे थे कि क्या आप ही आपका चैनल मोनेटाइज हो गया है, क्या आपकी यूट्यूब की पेमेंट आ गई हुई है, कितनी देर बाद चैनल मोनेटाइज हुआ है, कितनी पेमेंट आई है, ये सारे क्वेश्चंस के आंसर जो हैं वो आज की वीडियो में आपको मिलने वाले हैं। बस आपने वीडियो को कंप्लीट देखना है। और ये मैं आपको दिखा रही हूँ जी घर, और घर को दिखाने का पर्पज़ ये है कि आप लोगों को पता चल सके कि अगर आप भी अपना घर बनाना चाहते हैं तो आप लोगों को कुछ टिप्स मिल सकें। जो चीज़ें मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी लगी हैं वो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, क्योंकि इसमें जो मुझे सबसे अच्छी चीज़ लगी है, आपको पता है कि मोस्टली जो पाँच मरले का घर होता है उसमें इतनी ज़्यादा स्पेस नहीं होती है जितनी इस घर में एडजस्ट हुई हुई है। तो ये देखें हम घर में एंटर हुए हैं, तो ये हमारे पास है जी सबसे पहले घर का गैराज, ठीक है। गैराज में आप स्पेस देखें कि पाँच मरले के घर में मोस्टली गैराज की इतनी बड़ी स्पेस नहीं होती है। और आपको ये नज़र आ रहा है कि एक कल्टस पार्क होने के बाद भी एक गाड़ी की जगह आपके पास बचती है यहाँ पे ना। और इसमें जो सबसे बेहतरीन चीज़ मुझे ये लगी है कि इसका जो ड्राइंग रूम है वो बिल्कुल सेपरेट है घर के पेरिफेरी से। एक्चुअली जो मेरे भाई है उसका क्योंकि बिज़नेस कुछ इस तरह का है कि लड़कों का आना जाना लगा रहता है, इस वजह से उन्होंने बिल्कुल जो है ये वॉशरूम सेपरेट किया हुआ है। गेट से एंटर होते सार ये पहला वॉशरूम है ग्राउंड फ्लोर पे। ग्राउंड फ्लोर पे हमें दो वॉशरूम मिलेंगे और वॉशरूम की आप स्पेस चेक करें, ठीक है। ये देखें माशाल्लाह, मतलब कि हर चीज़ की आपको स्पेस इस तरह से मिलेगी। और ये मेरी बेटी है, इसको कहीं भी आपको पता है कि टैब मिल जाए ना बच्चों को, बस इन्होंने फुल गीला होना होता है, बेशक सर्दी हो, इनको फ्लू हुआ हो, जो मर्ज़ी हुआ हो, इन्होंने बस वॉश बेसिन नहीं छोड़ने होते हैं। और ये है ड्राइंग रूम, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि घर के साथ इसका कोई डोर जो है वो लिंक नहीं किया गया, बिल्कुल सेपरेट रखा गया है। और अभी यहाँ सिर्फ कर्टन लगे हैं और ये सारा काम हुआ है। बाकी जो काउच वगैरह है, सोफ़े वगैरह है, वो अभी होने वाले हैं, मतलब अभी पॉलिश के लिए गए हुए हैं, अभी काम होने वाला है ड्राइंग रूम का। तो <laughs> ये एशट्रे पड़ा हुआ था, मेरी बेटी दिखा रही थी मुझे। तो यहाँ से मेन एंट्रेंस है घर की, ये है लाउंज का डोर। एक्चुअली ये जो घर है ना वो मेरी बहन का है और उन्होंने अभी अभी घर ये बनाया है और मेरे ख्याल में हार्डली उनको टू टू थ्री डेज़ हुए हैं घर में शिफ्ट हुए हैं। और ये है जी उनका किचन, और जो मेरी सबसे पसंदीदा जगह है, जैसा कि आपको पता है कि हमारा तो काम ही किचन के साथ रहता है। तो यहाँ पे जो है इलेक्ट्रिक हुड है जो कि टच सिस्टम वाला है सारा, और ये इनका जो है ना वो ओपन किचन है यहाँ पे। और ये वाली जो स्पेस है टीवी लाउंज की, आप यकीन करें कि मुझे इतनी अच्छी स्पेस लगी है कि पाँच मरले के घर में इतनी अच्छी स्पेस नहीं होती है। इसकी डिज़ाइनिंग के अंदर जो सबसे अच्छी चीज़ है वो है वॉशरूम की एडजस्टमेंट, वो मैं आपको दिखाती हूँ। और ये इस तरह से टीवी लाउंज है, अब ये सेट होने वाला है, जैसे कि ये इनका डाइनिंग एरिया इनका है अभी कि इसको एज अ डाइनिंग एरिया या फिर मतलब जैसे अभी उसको सेट करेंगे। अभी तो उन्होंने शायद बस छोटी सी एलईडी लगा के तो बच्चों के खेलने के लिए बस अभी सिस्टम सेट किया हुआ है। और यहाँ पे वो बता रही थी कि शोकेस वगैरह बनना है अभी, ठीक है। ये चीज़ मुझे सबसे ज़्यादा अच्छी लगी है कि जो बेडरूम्स हैं ना इनके साथ नीचे ग्राउंड फ्लोर पे अटैच वॉशरूम नहीं है, कि अगर आप सेपरेट भी इसको कोई कम फैमिली यूज़ कर सकती है ना तो बहुत ईज़िली यूज़ कर सकती है। यहाँ एक बड़ा मास्टर बेडरूम आता है, ये वाला बेडरूम आएगा।
और ये एक कंप्लीट बेडरूम है जिसके साथ उन्होंने ड्रेसिंग का पोर्शन बनाया हुआ है। हर बेडरूम में उन्होंने ये वाला सिस्टम बनाया है कि मिरर लगाया और नीचे दो ड्रॉर्स बनाए हैं ताकि आपको सेपरेट जो है ना वो ड्रेसिंग नहीं बनाना पड़े और एक फुल कबर्ड है, ठीक है। और ये सारे वॉलपेपर्स जो हैं वो लगे हुए हैं। आपको सीलिंग दिखाती हूँ, सीलिंग के डिज़ाइन बहुत अच्छे हैं। और खैर घर की कॉस्ट मुझे <laughs> नहीं पता है कि टोटल कॉस्ट घर के ऊपर कितनी ज़्यादा आई है। आगे चल के अगर मतलब किसी ने आप में से पूछा तो मैं आपको ज़रूर पूछ के बताऊंगी अपने भाई से कि घर पे कॉस्ट कितनी ज़्यादा आई है। तो ये है जी सेकंड बेडरूम, ये मेरी फुप्पो के पास है। एक्चुअली मेरी बहन की शादी मेरी फुप्पो के घर हुई हुई है, तो ये मेरी फुप्पो का बेडरूम है। और ये देखें यहाँ पे आप कॉर्नर्स पे देखें कि उन्होंने सारा जो है ना वो येलो की विंडो लगाई हुई है। अभी इस पर कर्टन्स लगने वाले थे, ठीक हो गया। तो ये है जी सारा बेडरूम फुप्पो का। और यहाँ से हम बाहर आए हैं तो यहाँ ये वाली जो चीज़ है ना, अभी यहाँ पे उन्होंने येलो का जो डोर है ना वो लगना है, ठीक है। ये वाला जो एरिया वो बता रही थी कि यहाँ पे फ्रेम जो है ना ये वाला ये वाला सारा लगना है और ये वाला जो एरिया है ना वो बंद हो जाना है, ब्राउन शीशा लगना है यहाँ पे। और ये एज आ लॉन्ड्री के तौर पे भी आप इस एरिया को यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए इसकी स्पेस कितनी अच्छी है। और ये दोनों जो बेडरूम्स हैं उनके साथ आप ये वॉशरूम जो है ग्राउंड फ्लोर पे इजीली यूज़ कर सकते हो। और यहाँ ये एक पूरी वेंटिलेशन है जो ऊपर जाके थर्ड फ्लोर पे जाके बंद होती है, ये देखो। और उन्होंने फ्लोर वाइज जो है ना, ये नहीं कि सिंपल एक जगह पे ही जाके इसको बंद किया, बल्कि हर फ्लोर पे इसकी सेपरेट जो है ना उन्होंने इसकी बाउंड्रीज़ जो हैं वो अलग की हुई हैं। और ये वॉशरूम है एक ग्राउंड फ्लोर का, दूसरा वॉशरूम है, इसके नीचे इन्होंने वैनिटी बनाई हुई है, ये देखें। एक्चुअली ये मुझे ना घर में सबसे ज़्यादा चीज़ से ना इस चीज़ से उलझन होती है अटैच वॉशरूम से। मतलब कि मुझे होता है कि जो वॉशरूम आप बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे होते हैं तो मोस्टली ग्राउंड फ्लोर के वो जो वॉशरूम है ना वो ज़्यादा यूज़ हो रहे होते हैं। तो अगर ये सेपरेट होना तो बहुत ज़्यादा कन्वीनियंट हो जाता है। और ये कि सारे जो बेडरूम्स के साथ आपके बेडरूम की जो स्पेस कम हो जाती है ना वॉशरूम की वजह से, वो यहाँ पे बिल्कुल भी सीन नहीं हुआ। और बहुत अच्छा इनके पास एक लॉन्ड्री का एरिया और एक वॉशरूम का जो है ना बहुत अच्छी स्पेस वाला जो है ना एक वॉशरूम है। यहाँ जो मुझे सीढ़ियों की रीलिंग है वो बहुत ज़्यादा पसंद आई है। ये सारी लोहे की है रीलिंग और माशाअल्लाह डिज़ाइन भी इसका बहुत ही ज़्यादा प्यारा है। ये मुल्तान से बनवाई है भाई ने। और ये अभी हम जा रहे हैं जी सेकंड फ्लोर पे। और ये मेरी बहनों ने गिफ्ट की है, तो मैं उसको ये कहती कि तुमने इसको यूँ करके क्यों नहीं लगाया, मतलब टेढ़े रुख लगाती ये तब ज़्यादा प्यारा लगता है। तो यहाँ ऊपर आते साथ जो है वो हमें सबसे पहले मिलता है जी टीवी लाउंज, ठीक है। अभी ये वाला जो एरिया है ये इनकी चॉइस पे डिपेंड करता है, इसको किस तरह यूज़ कर सकते हैं। ये इसकी बेटियों का मसला, मेरी बहन की तीन बेटियाँ हैं और यहाँ ये इसकी बेटियों का बेडरूम है। और ये उन्होंने अपनी बेटियों का जो है बेडरूम बड़ा अच्छा सेट किया हुआ था। ये देखें माशाल्लाह बिल्कुल गलेक्सी स्टाइलिंग का बेडरूम था। और ये देखें माशाल्लाह से अल्लाह ताला उनको रहना नसीब करे। तो अभी मैं आपको घर का साथ साथ विज़िट करवाती जाती हूँ और साथ साथ आपके क्वेश्चंस के आंसर्स भी देती हूँ कि आप लोगों का पहला क्वेश्चन ये था कि क्या आपकी आपका चैनल मोनेटाइज हो गया और कितने अरसे में मोनेटाइज हुआ है। तो भाई मेरा जो चैनल है ना वो नवंबर में मोनेटाइज हुआ था और अभी मेरी जनवरी फेब में फेब में मेरी पहली पेमेंट आई है। एक्चुअली जो यूट्यूब पिन भेजता है वो आपको पता है कि बाय डाक आता है, एडसन जो अकाउंट बनता है हमारा, तो उसका जो प्रोसीजर था वो काफ़ी लंबा था और जो आ, मतलब कि बार बार हमें डाक खाने के चक्कर लगाने पड़े थे, तो पता नहीं वो हमारा <laughs> पिन क्यों नहीं हमारे घर पे उन्होंने डिलीवर किया, तो हमें दो दफ़ा रीसेंड करना पड़ा और उसके बाद हमें जो है ना वो एडसन का पेमेंट पिन मिला था, उसके बाद मुझे यूट्यूब की पेमेंट मिली है। और चैनल मेरा कितनी देर में मोनेटाइज हुआ है, मुझे जो है ना वो almost one and half year का ड्यूरेशन लगा है और डेढ़ साल बाद जो है वो मेरा चैनल मोनेटाइज हुआ है। और <laughs> ये था जी घर को तो बिल्कुल हमने सेपरेट ही कर दिया, बस यूट्यूब की बातों में लग गए। तो ये था इनका फ़र्स्ट फ्लोर का टीवी लाउंज और ये सोफ़ा जो है मेरे भाई ने इसको गिफ्ट किया है, मतलब मेरी बहन को। और ये इसका जो टेबल है ना, ये मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया है। ये देखें इसके अंदर जो है इसने बंटे नहीं होते उनको डाई करके डाला है। एक्चुअली मेरी बहन के अंदर ना क्रिएटिव क्रिएटिविटी बहुत ज़्यादा है, मतलब उसको क्रिएटिव चीज़ें बनाना बहुत अच्छा लगता है। तो ये उसने जो है ना वो सारी टेबल के अंदर फिलिंग की हुई है, अभी कुछ की फिलिंग रहती है। तो ये था जी इनका टेरेस, इसकी जो विंडो है वो ओपन करके हम बाई टेरेस पे आए हैं, लेकिन अभी टेरेस की जो है ना वो ग्रिलिंग होने वाली है, टेरेस को भी यहाँ पे ग्रिल लगनी है, तो इसलिए बच्चों को जो था ना वो यहाँ नहीं आने दे रहे थे कि बच्चे जो आपको पता बहुत ज़्यादा शरारतें करते हैं।
ताज ध्यान से बेटे गिर नहीं जाना ताज।
तो मेरी बहन की तीन बेटियाँ, एक मेरी बेटी, तो बस इन लोगों ने उधम मचाया हुआ था और वो <laughs> ना ताज को पकड़ पकड़ के दिखा रही थी कि फ्लावर्स देखो, फ्लावर कितने प्यारे हैं। फ्लावर वाकई बहुत ज़्यादा प्यारे लग रहे थे।
अभी इधर ग्रिल लगेगी।
तो अभी ये इन्होंने यहाँ पे जो है वो टेरेस पे कॉफ़ी टेबल वगैरह ये सारा कुछ सेट करना है।
चलो।
तो ये मेरी बहन अपने घर के टूर करवा रही थी, अल्लाह ताला इसको रहना नसीब करे, इसको ढेरों खुशियाँ दे। और ये इन्होंने टी वी लॉन्च में बच्चों का आपको पता है कि बैग्स और बुक्स का बहुत ज़्यादा खलारा होता है, उसको मैनेज करने के लिए इसने यहाँ पे अलग से सेपरेट से बॉक्स बनवाए हैं ताकि बच्चों के बैग्स और स्कूल का जो है ना वो सारा सिस्टम मैनेज हो जाए।
हैं? मैं।
और ये है जी इसका अपना बेडरूम, ये देखें ये इसके जहेज़ का बेड है। और माशाल्लाह मेरी बहन की शादी को आठ साल हो गए हैं, तो अभी तक उसका जो फर्नीचर है ना यकीन करें लगता नहीं है कि उसके शादी के जो है ना वो आठ साल के बाद वाला फर्नीचर है। माशाल्लाह इतना ज़्यादा फ्रेश उसका जो है ना वो फर्नीचर पड़ा है। और आपको पता है मोस्टली जो हाउस वाइफ्स होती हैं ना वो अपनी चीज़ वगैरह बहुत ज़्यादा ख्याल रखती हैं और मेके की चीज़ों का तो मेरे घर में बहुत ज़्यादा ख्याल रखा जाता है। तो जैसे मैंने आपको पहले दिखाया है इनके जो वॉशरूम्स हैं ना उनकी स्पेस मुझे बहुत अच्छी लगी है। और जो सबसे अच्छी चीज़ इनके घर में मुझे ये लगी है कि जो वॉशरूम के डोर है ना ये एलो के हैं, ठीक है, एलुमिनियम के डोर हैं और इनको कलर जो है ना उन्होंने लकड़ी का किया है। एक्चुअली जो मेरा भाई है ना जिसका ये घर है, मेरे बहनोई जो हैं वो एलुमिनियम और शीशे का काम करते हैं, तो ये डोर उन्होंने ख़ुद लगाए हैं। और ये इसमें ना सबसे अच्छी बात ये है कि आपको पता है पानी लगने से ये फूलेंगे बिल्कुल भी नहीं, जंग आलूदा नहीं होंगे, कुछ भी नहीं होगा और ये डोर जो है ना ऐसे कैसे फ्रेश ही रहेंगे। और ये जो इनकी एलईडी वाली वॉल है ना ये मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आई है, तो मैंने कहा एक दफ़ा जो है ना इसका फुल व्यू लेके आपको दिखा दूँ। ये देखिए माशाल्लाह ये बहुत ही ज़्यादा प्यारी उन्होंने वॉल बनाई है। तो इसका ये जो लकड़ी का काम है वो भी मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा था और इसकी ड्रॉर्स वगैरह सब कुछ बहुत ही माशाल्लाह अच्छा बना हुआ है। तो बाकी ये है कि यूट्यूब की बातें हम कर रहे थे, यूट्यूब में आपने सबसे ज़्यादा जो आपका क्वेश्चन आता है वो ये आता है कि आप ही यूट्यूब पे हमारा चैनल जो है वो मोनेटाइज नहीं हो रहा, हम इतनी ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं तो यूट्यूब पे सक्सेसफुल होने की ना सिर्फ एक ही स्टोरी है, कंटिन्यूटी। यहाँ पे आप जो है ना जितना रेगुलर रहेंगे ना उतना ज़्यादा आप सक्सेसफुल हैं। आप डेली वीडियो लगाएं, डेली वीडियो लगाएं। अगर आप डेली वीडियो लगाते हैं ना तो फिर ही आप सक्सेसफुल होते हैं। अदरवाइज़ जो है ना वो यूट्यूब जो है वो हमारे इंप्रेशंस को कम कर देता है। और अगर मेरी भी अगर मैं देखूं कि चैनल को मोनेटाइज होने में इतना अरसा क्यों लगा, तो यही रीज़न है कि मैं क्योंकि जॉब करती हूँ, साथ घर देखती हूँ, तो फिर मेरे लिए बड़ा मुश्किल काम हो जाता है डेली बेसिस पे वीडियो लगाना।
हाँ ले जाओ।
तो इसलिए अगर आप भी यूट्यूब पे काम करना चाहते हैं, ज़रूर करें काम और अपने कंटेंट पे बहुत ज़्यादा फोकस करें और एक तरह का कंटेंट रखें, तो आप ये देखेंगे कि इंशाल्लाह आपको यूट्यूब पे लाज़मी सक्सेस मिलेगी।
नहीं बस।
लेकिन ये है कि कंटिन्यूटी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है इसमें कि आप लोगों ने डेली वीडियो लगानी है। उसके बाद ये कि मेरी यूट्यूब की पेमेंट कितनी आई है, तो मैं एग्जैक्ट फिगर तो नहीं आपको बता सकती, लेकिन ये है कि सेवेंटी से एट्टी थाउजेंड के बीच में जो है ना वो मेरी पहली यूट्यूब की पेमेंट आई है। तो बस इतनी ही आई है। एक्चुअली ना हमें ये लग रहा होता है कि जब हमारा चैनल मोनेटाइज होगा पता नहीं हमें कितनी ज़्यादा, जैसे यूट्यूब पे दिखाया जाता है कि भी लाखों पेमेंट आ जाती है, ये सब जो है ना वो व्यूज़ के चक्कर होता है। और ये मैंने आपको जैसा कि दिखाया है लास्ट वीडियो जो आप लोगों से शेयर की थी, ये मैंने सीख कबाब बनाए थे, इसकी वीडियो आप लोगों से शेयर की है। ये मैं अपनी बहन के घर बना के लेके आई थी। एक्चुअली जो है ना मेरी आपी मिड वाली वो इसके घर खाना बना के लेके आ रही थी, तो मैं भी इनवाइटेड थी। तो मैंने सोचा खाली हाथों में नहीं जाऊंगी, तो ये मैं दही भल्ले लेके आई थी इसके लिए और कबाब लेके आई थी, सीख कबाब बना के रेसिपी आप लोगों से मैंने शेयर कर दी है, चैनल पे जाके लाजमी देखिएगा। और ये पुलाव बना के लेके आई थी आपी मेरी, और साथ जी सैलेड था, बीफ कढ़ाई थी। और ये देखिए जी माशाल्लाह बहुत अच्छा खाना बना के वो लेके आई थी और हम सब लोगों ने बहुत ज़्यादा इंजॉय किया था। और एक्चुअली जो घर का पूरा टूर है ना वो मैंने ना सब मेहमानों के आने से पहले पहले ना वीडियो बना ली थी। फिर मैंने कहा ऐसे गेस्ट आ जाते फिर बंदा अच्छा नहीं लगता बीच में कैमरा लेके घुसा पड़ा हो, तो इसलिए मैंने खाना खाते वक्त की वीडियो भी नहीं बनाई थी। तो ये बस आप लोगों के साथ ये थोड़ी थोड़ी सी बातें तो शेयर करनी थी। बाकी आप लोगों के यूट्यूब के क्वेश्चन थे जिसके आंसर्स करने थे, तो मैंने कहा चलिए आज रेसिपी से हट के कोई वीडियो आपके साथ शेयर करती हूँ। होप्स हो जी आप लोगों ने भी मेरी तरह बहुत ज़्यादा इंजॉय किया होगा। और ये फिरनी थी जो बहुत ज़्यादा मज़े की थी और आप ही बना के लेके आई थी। और बाद में जो है वो चाय कॉफ़ी का सेशन चला जिसको हमने बहुत ज़्यादा इंजॉय किया। होप्स हो आपने भी आज की वीडियो को बहुत ज़्यादा इंजॉय किया होगा। अल्लाह हाफिज़।